हेलो बच्चों, नमस्कार। chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्यप्रदेश भोपाल द्वारा जारी हाई स्कूल हायर सेकेंडरी परीक्षा 2023 हेतु अभ्यास नमूना प्रश्न पत्र दसवीं एवं बारहवीं बोर्ड परीक्षा के लिए जारी किया गया है, जिसमें परीक्षा में आने वाला प्रश्न किस प्रकार होगा इस मॉडल प्रश्न में पत्र में दिया है, और कौन सा प्रश्न कितने अंकों का होगा एवं किस प्रकार होगा, इसकी संपूर्ण जानकारी इस मॉडल प्रश्न पत्र में दी गई है। इसे आप ध्यानपूर्वक आदर्श प्रश्न पत्र समझकर समझने का प्रयास करें, जिससे कि वार्षिक परीक्षा में शत प्रतिशत सफलता आपको प्राप्त हो सकेगी। हमारे द्वारा दसवीं एवं बारहवीं के समस्त विषयों का अभ्यास हेतु वीडियो बनाया जा रहा है। इस हेतु आप यूट्यूब पर सर्च करें chouhaniya Education चैनल और चैनल को सब्सक्राइब कर लाइक एवं शेयर ज़रूर करें, जिससे कि आपके साथी छात्रों को इसका लाभ मिल सके। आइए अब हम मॉडल प्रश्न पत्र को समझेंगे। अभ्यास हेतु सैंपल प्रश्न पत्र माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्यप्रदेश भोपाल हाई स्कूल परीक्षा 2022-23 विषय संस्कृत, समय इसका तीन घंटा रहेगा, पूर्णांक पचहत्तर अंक का रहेगा। यह जो पचहत्तर अंक दिया है ये नियमित विद्यार्थियों के लिए रहेगा और जो प्राइवेट जिन्होंने प्राइवेट परीक्षा दे रहे हैं उनके लिए सौ अंकों से इसकी गणना की जाएगी। तो यहाँ पर हम देखेंगे निर्देश निर्देश दिए हुए हैं, सर्वे प्रश्न अनिवार्य, सभी प्रश्न अनिवार्य है। सेकंड है प्रश्न नाम सम्मुखे अंक प्रदत्त, प्रश्नों के सामने जो है अंक दिए गए हैं कि कौन सा प्रश्न कितने अंकों का है। इसके बाद देखेंगे हम उचित विकल्पम चित्वा लिखत, उचित विकल्प दिया है, इसमें चार में से एक सही है, आपको छांट करके लिखना है। ये छह प्रश्न एक एक अंकों के रहेंगे, छह अंकों के। का देखिए आप, मम पदे विभक्ति अस्ति, मम पद में विभक्ति कौन सी है। यहाँ चार दी है विभक्ति, नंबर एक द्वितीया, सेकंड में तृतीया, तीसरे में पंचमी और चौथे में षष्ठी। तो यहाँ सही आंसर है मम पदे में षष्ठी एक वचन, ये इसमें विभक्ति है तो इसको हम षष्ठी लिख देंगे सही। फिर खा है रमा शब्द चतुर्थी विभक्ति एक वचने शब्द रूपम भवति, रमा शब्द में चतुर्थी विभक्ति का एक वचन शब्द रूप क्या है। तो यहाँ पर देखेंगे पहला रमाम, रम्या, रमाए, रमाया, तो ये तीसरा वाला जो है इसका ऑप्शन सही है, इसको आप हल कर लेंगे।
गा है राज्ञा पदे विभक्ति अस्ति, राज्ञा पद में कौन सी विभक्ति है? देखिए द्वितीया, तृतीया, प्रथमा, चतुर्थी, तो इसमें तृतीया विभक्ति है, ये तृतीया आप सही कर लेंगे इसको। इसके बाद है फलम पदे विभक्ति अस्ति, फलम पद में कौन सी विभक्ति है? तो इसमें दिया हुआ है प्रथमा, तृतीया, सप्तमी, चतुर्थी, प्रथमा इसका सही आंसर है। इसके बाद देखिए अगला है अधोलिखितेषु अव्ययम अस्ति, तो अव्ययम अस्ति इनमें क्या है, अव्यय क्या है? तो वे शब्द जिसका रूप नहीं बदलता वे अव्यय कहलाते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे ऐसे कौन से रूप है। तो पहला है पुत्र, सूत्र, कुत्र और पत्र। तो यहाँ पर कुत्र सही आंसर आ जाएगा। इसके बाद है अधिलेखेषु अव्ययम न अस्ति, वे शब्द जिसका रूप बदलता है, है ना, तो इसमें हम रूप बदलता है तो देख लेंगे इसमें कदा, सदा, तदा और अजा। तो अजा इसमें सही ऑप्शन है, इसको हल कर लेंगे। इसके बाद में देखेंगे हम प्रश्न दूसरा है रिक्त स्थानी पूर्यति, भी छः अंकों के हैं, छः है। तो अवदत पदे, अवदत में यहाँ पर दो है ऑप्शन, इसमें से एक सही है, तो बद यहाँ पर लिख देंगे हम धातु अस्ति, अवदत में, अवदत पदे में बद धातु जो है होती है। अब यहाँ पर देखेंगे गच्छामि पदे, तो उत्तम पुरुष, पुरुष अस्ति, उत्तम पुरुष अस्ति यहाँ पर लिख देंगे। फिर पचंतु पदे कौन सा वचन अस्ति है? तो बहुवचन है, पचंतु बहुवचन। पिबेत पदे क्या है? ये विधि लिंग है, विधि लिंग यहाँ पे लिख देंगे। फिर पराजय पदे क्या है? ये पराजय में कौन सा उपसर्ग, उपसर्ग अस्ति, तो परा है इसमें, परा लिख देंगे। और अधिकार है पदे, तो अधि इसमें उपसर्ग अस्ति, अधि इसमें लिख देंगे। इस प्रकार से छह अंकों का ये ब्लैंक्स जो है खाली स्थान पूर्ण हो जाते हैं। इसके बाद युग मिलनम कुरुत, जोड़ी को मिलाइए का से खा को, तो ये भी छः नंबर के हैं। तो देखिए सज्जना है, सज्जना में क्या है? सज्जना में व्यंजन संधि है, व्यंजन संधि से मिला देंगे। फिर शापी में, शापी में विसर्ग संधि है, तो इस विसर्ग से मिला देंगे। गुण संधि में, गुण संधि क्या है? परोपकारा है, तो परोपकारा से मिला देंगे। घनश्याम में कर्मधारय समास है, घनश्याम में कर्मधारय समास मिला देंगे। पीताम्बरा में बहुवीर समास है और तत्पुरुष समास है कार्य कुशलम। इस प्रकार से जोड़ी को मिला देंगे। छह अंकों की यहाँ पर आपकी तैयारी हो जाती है। इसके बाद देखेंगे हम प्रश्न चौथा है, अधोलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन एक वाक्यन व लिखत। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। छह अंक का छह प्रश्न है। तो देखिए आपका लेप प्रत्यय एकम उदाहरणम लिखत, लेप प्रत्यय का एक उदाहरण लिखित, तो यहाँ पर अदाय लिख देंगे उदाहरण में। फिर यहाँ धनवान पदे का प्रत्यय अस्ति, इसमें प्रत्यय लिखना है तो मातुम या सना, इस प्रकार से दो में से कोई भी एक लिख देंगे, सही हो जाएगा। इसके बाद देखिए आप बद तुमून इत्यस्य पदम की भविष्यति, तो बदी तुम या बद तुम लिख देंगे तो या बदी तुम लिख देंगे यहाँ पर, दो में से कोई एक। इसके बाद देखेंगे प्राणाभ्यपि का रक्षणीय, तो यहाँ पर सदाचार लिख देंगे। कस्य शोभा एक एकेन राजहंसेन भवती सरसः लिख देंगे यहाँ पर। बुद्धिमती कुत्र व्याघ्रम दुर्दशा है तो गहन कानन लिख देंगे यहाँ पर। तो इस प्रकार से ये छह प्रश्नों के जो है एक वाक्य में प्रश्न हल हो जाते हैं। इसके बाद देखेंगे प्रश्न पाँच, शुद्ध वाक्य नाम समक्ष आम, अशुद्ध वाक्य नाम समक्ष ना इति लिखत। तो शुद्ध वाक्य के सामने आम लिखना है, अशुद्ध वाक्य के सामने ना लिखना है। तो देखिए पत्नी शब्द से पर्याय भार्या भवती, पत्नी का पर्यायवाची भार्या होता है, तो ये आम है, सही है, आम लिख देंगे इसमें। अधुना पदस्य पर्याय अत्र भवन्ति, तो इसमें ना लिख देंगे। सूर्योदय पदस्य विलोम, सूर्योदय का विलोम क्या होता है, दिवस नहीं होता, अस्ति, तो ना लिख देंगे इसमें। शिव पदस्य विलोम अश्व अस्ति, तो आम, यहाँ आम लिख देंगे। दुर्बलम वृषभम इत्रस्य दुर्बलम विशेष पादम अस्ति, आम इसमें भी लिख देंगे। क्षुद्र कृषका है इत्रस्य क्षुद्र विशेष पदम अस्ति, ना लिख देंगे यहाँ पर। तो इस प्रकार छह अंकों के यहाँ सत्य असत्य जो है हल हो जाते हैं। इसके बाद देखिए आप प्रश्न छठवां, ये दो दो नंबर के प्रश्न हैं और इसमें जो है आपको पाठ्य पुस्तक से आपको या परीक्षा बोध या प्रश्न बैंक जो भी आपके पास साधन है उससे आप ढूंढ करके इनके प्रश्नों को हल कर लेंगे। देखिए दो अंकों का है, इसी प्रकार आपके वार्षिक परीक्षा में पूछे जाने हैं और इसको आप अगर तैयार कर लेते हैं तो पासिंग नंबर इसी मॉडल प्रश्न पत्र से आपको मिलने की संभावना है। देखेंगे हम प्रश्न छठवां, कवि कुत्र सच्चरण कर्तुम इच्छसि, इच्छति दो अंकों का, अथवा अगर यह नहीं बन रहा है तो मयूरा कथम नृत्य मुद्रायाम स्थिति भवति, तो ये दो में से कोई एक का आंसर लिखना है।
बुद्धिमती केन उपेता पितृगृहं प्रति चलिता है, दो अंकों का है। अथवा कस्य शोभा एकेन राज्यहंसिन भवति, ये दो अंकों का है, दो में से कोई एक लिखना है। फिर इसके बाद आठवां प्रश्न है, कुशल वयो वंशस्य कर्ता का, दो अंकों का। अथवा प्रदबिया स्खलनात् किम जायते। फिर प्रश्न नौ है, मातु अधिका कृपा कस्मिन् भवति, दो अंकों का है। अथवा केन समः बंधु नास्ति, ये दो में से कोई एक को परीक्षा में हल करना है। फिर दसवां प्रश्न है, जननी की दृशि भवति अथवा जनः किमर्थ पदाति गच्छति, ये दो में से कोई एक हल करना है। इसके बाद है प्रश्न ग्यारह, रेखांकित पदम अधिक तृत प्रश्न निर्माण कुरुते कोचित द्वे, कोई दो प्रश्न को आपको रेखांकित करना है, प्रश्न निर्माण करना है। का है सर्वे प्रकृति मातरम प्रणमन्ति, खा है त्वयं मनुषात विभेषति और गा है मयूरस्य नृत्यम प्रकृति आराधने। तो दो, कोई दो करना है, दो अंकों का है। इसमें प्रश्न बारह देखिए, अधोलिखितानि वाक्यानि का काम प्रति कथयति किंचित द्वे, इसमें भी दो करना है आपको हल। भवान कुत्र भाव्यात पालिता। सेकंड है पुत्रस्य दैन्यम दृष्ट्वा अहम रोधिमि। तीसरा है वयस्य अपूर्व है खलु नामधेयम। ये तीन में से कोई दो आपको हल करना है, दो अंकों का है। प्रश्न तेरह देखिए, प्रश्न पत्रे समागतान श्लोकान विहाय स्वपाठ्य पुस्तक कात श्लोक द्वयम लिखत। आपके जो प्रश्न पत्र में कोई ऐसा श्लोक नहीं आया होगा और जो पाठ्य पुस्तक में है उसको आपको कोई दो श्लोक को लिखना है, दो अंकों का है। इसके बाद देखिए प्रश्न चौदह, अधोलिखितानाम अशुद्ध कारक वाक्य नाम शुद्धि कारणीय किंचित दो। इसमें अशुद्ध वाक्य है, कोई दो अंकों का है, इनमें अशुद्ध है, इसको शुद्ध आपको करना है। जैसे श्री रामम नमः, ये अशुद्ध है, इसको शुद्ध कैसे करेंगे? यहाँ वृक्षेण पत्रम पतति, प्रत्यय पुत्रश्चय गच्छति, छात्राय कंदुकेन क्रीडति, तो इस प्रकार से इनको शुद्ध करना है। श्री रामम नमः, इनमें से कोई दो को आपको शुद्ध करना, दो अंकों का है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न पंद्रह, प्रदत्त शब्द रिक्त स्थानी पूर्ति कुरुत के अपि चत्वारः है, यानी इनमें आपको क्या करना है, दो अंकों का है ये, इसको हम हल कर देते हैं। इसमें भरना है, इसमें पहले में सदा जाएगा, सदा समय से सदुपयोग करना, हमेशा हमें सदुपयोग, समय का सदुपयोग करना चाहिए। मयूर मयूरः अहिभुक्कः इति नामना अपि ज्ञायते। फिर इसमें फिर तीसरा है चौरस्य पद ध्वनिना बुद्ध स्थिति, यहाँ अत्र जीवनम दुर्वहम अस्ति और विद्या बिना जीवनम नास्ति। इस प्रकार से ये दो अंगों का इसको हल कर लेंगे। इसके बाद प्रश्न सोलह है, अधोलिखितानि वाक्यानि क्रम कथा क्रम अनुसारेण योजयत। आपकी जो पाठ्यपुस्तक में कथा जो पाठ दिए गए हैं उसको किस क्रम में आपको जमाना है उसको देख लेंगे आप, क्रम से उसको आपको जमाना है, किस पाठ का कौन सा वाक्य पहले है। इसके बाद देखेंगे आप निर्देशानुसारम वाच्य परिवर्तनम कुरु के अपि दो निर्देश दिए गए हैं उसके अनुसार आपको वाक्य में परिवर्तन करना करना है। अहम पुस्तकम पठामि कर्मवाच्य परिवर्तनम कुरुत, कर्म अनुसार परिवर्तन करना है। रामेण बालकाः दृश्यन्ते कर्तवाच्य परिवर्तनम कुरुत, इसमें भी आपको निर्देश दिए गए हैं, इसके अनुसार आपको परिवर्तन करना है। स ग्रामम गच्छति कर्मवाच्य परिवर्तनम कुरुत, तो ये दो अंकों का है। इसके बाद देखेंगे प्रश्न अठारह, अधोलिखितम गद्यांशम पठित्वा प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृते लिखत। आपको क्या करना है, इस गद्यांश को पढ़ करके प्रश्न का प्रश्नों का उत्तर देना है संस्कृत वाक्य में। कदाचन निर्धनयो जनाः भूमि परिश्रव्य किंचित वित्तमुपार्जित पार्जितवान् तेन वित्तेन स्वपुत्रम् एकस्मिन् महाविद्यालये प्रवेशं दाम्पत्यु सफलो जातः। तत्तनयं तत्रैव छात्रावासे निवसन् अध्ययने संलग्नः संभूतम्। एकदा स पिता तनुजस्य रुग्णताम् अकार्यं व्याकुलो जातः पुत्रं द्रष्टुं च प्रस्थित। तो इनको आपको प्रश्नों का निर्माण यहीं से आपको ढूंढकर लिखना है कि निर्धन जनाय कथम वित्तम उपार्जितवान, तो यहाँ से आप निर्धन जनाय भू भूरि पश्चित किचित वित्त उपार्जितवान, यहाँ से आपको ढूंढ के लिखना है। तत्तनाय कुत्र निवासन अध्ययने संलग्नः शम अभूत। फिर पिता कस्य रुग्णता अकार्मत्य व्याकुलो जना, तो यहाँ आपको सारे प्रश्न जो है के उत्तर जो है यहाँ से आपको मिल जाएंगे। ये जो है आपके तीन अंकों का है।
अथवा दिया हुआ है इसी में तीन, अगर वो है उसमें से नहीं बन रहा तो इसमें से आप कर सकते हैं। अस्ति देवलाख्यो ग्रामः तत्र राजसिंह नाम राजपुत्रः वसितं वशिमः एकदा केनापि आवश्यक कारणेन तस्य भार्या बुद्धिमती पुत्रद्वये प्रियता पितृगृहं प्रति चालिता मार्गे गहनकानेन सा एकं व्याघ्रं दुर्दशा सा व्याघ्र आगच्छतां दृष्ट्वा दृष्टयार्तिपुत्रो चपेटाय पहत्यवजगादः कथमेकस्यो व्याघ्रभक्षणाय कलाहं कुरुतः अयमेव कस्ताभिजात्य भुज्यताम। इनमें से आपको प्रश्न के आंसर जो है यहाँ लिखना है। राज्य पुत्र का नाम किम, राजा का पुत्र का नाम क्या था? बुद्धिमती कुत्र व्याघ्रम दर्शते, बुद्धिमती केन उपादिता पितृगृह प्रति चलिता है। यानी सारे प्रश्न जो है आपको उत्तर, इसके उत्तर जो है यहाँ मिल जाएंगे, आप अच्छे से ध्यान से ढूंढेंगे। और बहुत सरल पेपर है, आपको आसानी से हल करना है, तीन अंकों का है। प्रश्न उन्नीस देखिए, अधोलिखितम श्लोकः पठित्वा प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृते लिखत। अभी हमने ए, क्या करे थे, इसी में से प्रश्न के उत्तर जो है ढूंढ करके लिखे थे। अभी यहाँ पर भी हमको श्लोक में से ढूंढ करके लिखना है। एक एव खगो मानी वने वसितः चातकः पिपासितो वा म्रियते याचते वा पुरंदरम। इनमें से आपको उत्तर लिखना है। का पिपासिते म्रियते, चातकः किमर्थ मानी कथ्यते, श्लोक समागतान अप्य अव्यय पदान लिखत। यानी ये कोई दो प्रश्न जो है आपको, तीनों प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है इसमें से। फिर अथवा है आमंत्रण अक्षरम नास्ति नास्ति मूल मानो औषधम आरोग्य पुरुषः नास्ति योज्य कर्त दुर्लभः। तो ये आपको इसमें से भी प्रश्न या अगर ये नहीं बनता तो अथवा वाले आप कर सकते हैं। आमंत्रण किम नास्ति और अनौषधम किम नास्ति और आरोग्य का नास्ति, इनमें से इनका उत्तर आपको यहीं से ढूंढ करके लिखना है। तीन अंकों का है। प्रश्न बीस है, अधोलिखित नाट्य शास्त्र पठित्वा प्रश्न नाम उत्तराणि संस्कृत लिखते, संस्कृत में लिखना है आपको। विदुकः जना विदुकः जना अंतिकम अहम पुनः पृच्छामि प्रकाशकम किम नामेध्या इर्जो जननी लव तस्य दे नामनी। विदूषक है कथमेव प्रश्नवाचक चिन्ह लगा हुआ है। लवः तपोवन वासिनो देवी ति नामना आहवन्ति भगवानः वाल्मीकि किवर्दम वधु इति रामः अपि च स्तवाद्वत वयस। इनमें से आपको प्रश्न दिए गए हैं तीन, इनके उत्तर आपको ढूंढ करके लिखना है। तपो पहला है तपो वन वासनी लव कुश्यो मातरम के नामना आहितवंती, ये आपको यहाँ से उत्तर ढूंढ करके लिखना है। फिर विदूषक का लव कुश की पृच्छामि और कुशल वयो मातरम वाल्मीकि के नामना आहित, ये सारे प्रश्न के उत्तर जो है आपको इस नाट्य नाट्यांश में मिल जाएंगे। इसके तीन अंकों का अथवा देखेंगे हम यहाँ पर जो है व्याघ्र चित्र को अरे किम वनराज पादय सुपात्रम चेते एक दश तु अवामेम युग्मे यस्य कस्य चयनं कुर्वन्ति सर्वसम्मत्याः सिंह तृष्णी भवो युवामपि मत्स्य दृश्यो भक्षको नातुं रक्षको एते वन्य जीवाः भक्ष्यं रक्षकः पादयोगं न मन्यते अतः यो विचार विमर्शः प्रचलति। वक्यः सर्वथा सम्यगुक्तं सिंह महोदयेन वस्तुतः एवं सिंहेन बहुकालपर्यन्तं शासनं कृतं, पर अधुना तु कोऽपि पक्षी एवं राज्यति निश्चेतव्यम्। इनमें से भी आपको प्रश्न के उत्तर ढूंढ करके यहाँ से लिखना है। प्रश्न क्या है? सिंह अनुसारण को भक्षको, सिंह के अनुसार कौन भक्षक, तो यहाँ इसका उत्तर लिखना है। फिर केन सम्यक उक्तम बकानुसारणेन कहा राजा निश्चितव्यम, इसका भी उत्तर आपको यहाँ से लिखना है। इसके बाद देखिए ये जो है प्रश्न इक्कीस, अधोलिखित अपिटित अपठितं गद्यांशं सम्यक् पठित्वा चतुर्णां प्रश्नानाम् उत्तराणि संस्कृत लिखा। चार अंकों का है ये, तो ये चार प्रश्नों के उत्तर आपको यहाँ से ढूंढ कर लिखना है अपठित गद्यांश से। शरीरम धर्मस्य प्रथमं साधनम अस्ति, शरीरः माध्यम खलु धर्म साधनम, शरीरस्य आरोग्यम व्यायामेन सिद्ध्यति, या व्यायामः करोति तस्य प्राणशक्तेः आपदः स्वयमेव दूरं गच्छति गच्छन्ति। व्यायामेन शरीरे शुद्धिरक्तः संचारः भवति, इंद्रियाणि सुस्थानि स्वच्छ निश्चयः भवन्ति, जठराग्नि दीप्त भवन्ति, परिवृद्धम् उदरं संकुचितं गच्छति, मस्तिष्क आस्कम् उर्वरं भवति। अस्मिन् लोके जनः वायु अनुसारम कोई व्यायामः अवश्यम करणीय। इन चारों चार प्रश्न के उत्तर यहाँ से आपको लिखना है। नंबर एक, धर्मस्य प्रथम साधनम किम? धर्म प्रथम साधनम क्या है? सेकंड है, शरीरस्य आरोग्यम केन सिद्ध्यति? शरीर में आरोग्य कौन सा कार्य जो है शरीर के लिए करना चाहिए? केन शुद्ध रक्त संचार भवंती, किससे शुद्ध रक्त का संचार हो सकता है? व्यायामेन कीदृशम उदारम संकुचित गच्छामि, वायु अनुसारम किम अवश्यम करनी। ये चार में चार उत्तर आपको यहाँ से ढूंढ करके लिखना, लिख लेना है। इसके बाद प्रश्न बाईस देखिए, स्वस्य प्रचारस्य कृते छात्रवृत्तीनाम एकम प्रार्थना पत्रम संस्कृत लिखत। आने अपने प्रचार को एक प्रार्थना पत्र लिखना है जिसमें कि अपनी छात्रवृत्ति आपको प्राप्त हो सके। चार अंकों का अथवा स्वयं मित्र एकम शुभकामना पत्रम संस्कृत भाषाएं लिखाम। अपने मित्र को एक पत्र लिखिए जिसमें शुभकामना दी गई हो और इसको आपको संस्कृत भाषा में, भाषा में लिखना है। इस प्रकार से ये चार अंकों का है। इसके बाद प्रश्न तेईस है, अधोलिखितेषु एकम विषयं स्वीकृत्य शब्द शब्दशेषु संस्कृते निबंधम लिखा। आपको एक चार यहाँ पर दिए चार पांच जो है विषय जिसमें आपको एक निबंध लिखना है संस्कृत भाषा में। पहला है संस्कृत भाषा है महत्तम, संस्कृत भाषा का क्या महत्व है। सेकंड है महाकवि कालिदास है, महाकवि कालिदास के विषय में आप निबंध लिख सकते हैं। अस्माकं देश है, हमारा देश, हमारे देश के विषय में लिख सकते हैं। उत्सव है, उत्सव में दीपावली, आप एक किसी एक विषय पर एक जो है संस्कृत में आपको निबंध लिखना है। आशा है बच्चों आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह और सारे परीक्षा से संबंधित प्रश्नों के उत्तर को हल या परीक्षा संबंधी जानकारी के लिए और विषय से संबंधित जानकारी के लिए चैनल में बने रहें। धन्यवाद।